अपने दौर की एक ऐसी अदाकारा जिसने न केवल अपनी खूबसूरती बल्कि अपनी गजब की एक्टिंग प्रतिभा और अपने ज़बरदस्त डांस कौशल से हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में आला मुकाम हासिल किया। महज सत्रह साल की उम्र में मिस इंडिया टाइटल अपने नाम करने वाली meenakshi sheshadri Hindi film industry की टॉप रेटेड एक्ट्रेसेस में से शुमार हैं। अब अमेरिका में वो एक शांत और शानदार जिंदगी गुजार रही हैं। 16 नवंबर सन उन्नीस को meenakshi का जन्म झारखंड के सिंदरी में एक तमिल ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनके पिता सिंदरी की फर्टिलाइजर फैक्ट्री में नौकरी किया करते थे। यहीं पर meenakshi का जन्म हुआ था। जन्म के वक्त माता-पिता ने इनका नाम शशिकला रखा था। सिंदरी में ही शशिकला यानी meenakshi और उनके भाई बहनों की परवरिश हुई थी। माँ ने सिखाया भरतनाट्यम। क्योंकि meenakshi की माँ भरतनाट्यम में पारंगत थी तो बचपन से ही उन्होंने meenakshi और उनकी बहन निम्मी को भरतनाट्यम की ट्रेनिंग देनी शुरू कर दी। पढ़ाई के साथ-साथ meenakshi स्कूल में डांस प्रतियोगिताओं में भी हिस्सा लिया करती थी। meenakshi की खूबसूरती देखकर स्कूल की इनकी सहेलियां अक्सर इन्हें कहा करती कि तुम्हें तो मॉडलिंग में ट्राई करना चाहिए, और मिस इंडिया बन गई meenakshi sheshadri. उस वक्त meenakshi अपनी सहेलियों की बातों को मजाक में उड़ा दिया करती थी, लेकिन जब बारहवीं के एग्जाम देने के बाद ये घर पर छुट्टियां बिता रही थी तो इन्होंने अखबार में एक ब्यूटी कॉन्टेस्ट का विज्ञापन देखा। उस विज्ञापन को देखकर meenakshi को अपनी सहेलियों की बात याद आ गई और उन्होंने एप्लीकेशन भी उस ब्यूटी कॉन्टेस्ट में भेज दी। किस्मत ने कुछ ऐसा खेल खेला कि meenakshi वो ब्यूटी कॉन्टेस्ट जीत भी गई और उसी साल इन्हें मिस इंडिया पेजेंट में हिस्सा लेने का भी मौका मिल गया। महज सत्रह साल की उम्र में meenakshi ने साल उन्नीस सौ इक्यासी में हुए मिस इंडिया कॉन्टेस्ट को भी अपने नाम कर लिया। जापान में किया भारत का प्रतिनिधित्व। इसके बाद तो रातों रात सिंदरी की ये आम सी लड़की पूरे देश में खासा नाम बन गई। इसी साल meenakshi sheshadri को जापान की राजधानी टोक्यो में हुए मिस इंटरनेशनल ब्यूटी कॉन्टेस्ट में इंडिया का प्रतिनिधित्व करने का मौका भी मिला। हालांकि इस कॉन्टेस्ट में meenakshi को कोई कामयाबी नहीं मिल सकी, मगर इसी कॉन्टेस्ट के बाद ही meenakshi के लिए मनोरंजन जगत के दरवाजे भी खुलने शुरू हो गए। मनोज कुमार को पसंद आई meenakshi sheshadri. जापान से लौटने के बाद meenakshi के पास मॉडलिंग के ढेरों ऑफर्स थे। कुछ ऑफर्स को उन्होंने साइन भी किया था। मुंबई में meenakshi की बड़ी बहन निम्मी रहती थी और meenakshi का ठिकाना भी उन दिनों अपनी बहन का मुंबई वाला घर ही था। एक दिन मशहूर एक्टर मनोज कुमार का फोन meenakshi के पास आया। मनोज कुमार जी ने meenakshi से कहा कि वो एक फिल्म बना रहे हैं जिसके लिए उन्हें एक नई लड़की की तलाश है। मनोज कुमार ने कही थी ये शानदार बात। meenakshi उस फिल्म के सिलसिले में मनोज कुमार से मिलने उनके ऑफिस पहुंची। meenakshi को लग रहा था कि शायद मनोज कुमार उनका स्क्रीन टेस्ट लेंगे, लेकिन मनोज कुमार ने कहा कि मैं पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ कि तुम एक बहुत बढ़िया actress बनोगी।
इसलिए मैं तुम्हारा स्क्रीन टेस्ट नहीं लूंगा। मनोज कुमार जैसे दिग्गज कलाकार के मुंह से अपनी तारीफ सुनकर meenakshi बहुत खुश हुई। हालांकि उन्होंने मनोज कुमार को तुरंत हाँ नहीं कहा। meenakshi दिल्ली अपने माता-पिता के पास आई और उन्होंने अपने माता-पिता से ये बात शेयर की। जब उनके माता-पिता ने कहा कि उन्हें ये फिल्म करनी चाहिए, तब meenakshi वापस मुंबई आई और उन्होंने मनोज कुमार की वो फिल्म साइन की जिसका नाम था पेंटर बाबू। फ्लॉप रही थी पेंटर बाबू। ये फिल्म साल उन्नीस सौ तिरासी में रिलीज हुई थी। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान ही meenakshi ने सुभाष घई की फिल्म हीरो साइन कर ली थी और ये सुभाष घई ही थे जिनके कहने पर ये शशिकला शेषाद्री से meenakshi sheshadri बनी थी। पेंटर बाबू फिल्म रिलीज हुई, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म कोई खासा कमाल नहीं कर सकी। हालांकि यूपी बिहार में इस फिल्म को पसंद जरूर किया गया था, लेकिन फिर भी इस फिल्म को फ्लॉप फिल्म ही माना गया। मगर जब इसी साल meenakshi की दूसरी फिल्म हीरो रिलीज हुई तो meenakshi को फिल्म स्टार होने का स्टेटस भी मिल गया। हीरो जबरदस्त हिट रही थी। हीरो से सुपरस्टार बन गई meenakshi sheshadri. सुभाष घई एक ऐसी फिल्म बनाना चाहते थे जिसमें वो नए लोगों को कास्ट कर सके। जैकी श्रॉफ के रूप में उन्हें अपना हीरो तो मिल गया था, लेकिन जब मनोज कुमार ने meenakshi को साइन किया तो उन्हें अपनी हीरोइन भी मिल गई और उन्होंने फैसला कर लिया कि अपनी फिल्म हीरो में जैकी श्रॉफ के अपोजिट वो meenakshi को ही कास्ट करेंगे। बॉक्स ऑफिस पर हीरो ने धमाल मचा दिया। चल निकली meenakshi की किस्मत। यूं तो इस फिल्म की टक्कर अमिताभ बच्चन की कुली से थी, लेकिन धीमी शुरुआत के बाद हीरो ने जो रफ्तार पकड़ी वो शानदार थी। फिल्म की कहानी और फिल्म का म्यूजिक जबरदस्त हिट साबित हुआ। रातों रात meenakshi एक आम एक्ट्रेस से सुपरस्टार बन गई। इसके बाद तो meenakshi ने ढेरों फिल्मों में काम किया, हर बड़े सुपरस्टार के साथ में काम किया। राजेश खन्ना रहे हों या फिर अमिताभ बच्चन, जितेंद्र रहे हों या फिर अनिल कपूर, हर हीरो के साथ meenakshi की जोड़ी को दर्शकों ने खूब सराहा। जब सुभाष घई से हुई meenakshi sheshadri की अनबन, राजेश खन्ना के साथ आई इनकी फिल्म आवारा बाप भले ही हिट फिल्मों में ना गिनी जाती हो, लेकिन ये उस दौर की चर्चित फिल्मों में से एक थी। अमिताभ बच्चन के साथ आई शहंशाह को तो आज के जमाने में फिल्मी दर्शक भी खूब पसंद करते हैं। मेरी जंग में अनिल कपूर संग इनकी केमिस्ट्री भी बड़ी काम आई थी और बड़ी कैचिंग भी थी। हालांकि मेरी जंग ही वो फिल्म भी है जिसके बाद सुभाष घई के साथ इनकी अनबन हो गई और फिर दोबारा कभी इन्होंने सुभाष घई के साथ में काम नहीं किया। meenakshi की प्रमुख फिल्में। meenakshi sheshadri के करियर की प्रमुख फिल्मों की बात करें तो ये नजर आई अल्लाह रखा, दिलवाला, सत्यमेव जयते, डकैत, औरत तेरी यही कहानी, बीस साल बाद, गंगा जमुना सरस्वती, तूफान, बड़े घर की बेटी, अम्बा, घायल, हम शक्ल, आज का गुंडा राज, आदमी खिलौना है, क्षत्रिय और घातक में। घातक ही इनके करियर की आखिरी फिल्म भी थी। इन फिल्मों की बात होना जरूरी है।
meenakshi sheshadri की फिल्मों की बात हो और कुछ फिल्मों की बात करना जरूरी ही माना जाता है। साल 1986 में आई फिल्म स्वाति में इनकी एक्टिंग को खूब ज्यादा सराहा गया था। उस दौर के कई फिल्मी पंडितों ने माना था कि meenakshi sheshadri केवल अपनी खूबसूरती और डांस के दम पर ही फिल्म इंडस्ट्री में नहीं है, बल्कि वो एक बढ़िया अदाकारा भी हैं। इस फिल्म में meenakshi के साथ माधुरी दीक्षित ने भी काम किया था। घायल में किया था शानदार काम। सनी देओल की फिल्म घायल में भी इन्होंने एक क्लास की एक्टिंग की थी। वहीं विनोद खन्ना साहब के साथ फिल्म जुर्म और सत्यमेव जयते में भी इनके काम की खूब तारीफ की गई थी। नब्बे के दशक में meenakshi sheshadri ने तेलुगु और एक तमिल फिल्म में भी काम किया था। आपाद बंधा वुदू नाम की तेलुगु फिल्म में इनके हीरो चिरंजीवी थे। चिरंजीवी के साथ आज का गुंडा राज में भी इन्होंने काम किया और ये फिल्म सुपरहिट रही। इनकी तमिल फिल्म थी ड्यूट, ये फिल्म फ्लॉप रही थी। दामिनी ने दिलाया था रुतबा। सौ से भी ज्यादा फिल्मों में काम करने वाली meenakshi sheshadri के करियर की सबसे शानदार फिल्म मानी जाती है साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई दामिनी। राजकुमार संतोषी की इस फिल्म ने ही meenakshi sheshadri को bollywood की ए ग्रेड एक्ट्रेसेस में से शुमार किया था। फिल्म में इनकी जबरदस्त एक्टिंग के लिए इन्हें कई अवार्ड से भी नवाजा गया था। कुमार सानू से अफेयर के थे चर्चे। meenakshi sheshadri की निजी जिंदगी की बात हो और सिंगर कुमार सानू से उनके अफेयर की बात को भला कोई कैसे नजरअंदाज कर सकता है। महेश भट्ट की फिल्म जुर्म के सेट पर meenakshi और कुमार सानू की बातचीत शुरू हुई। कुमार सानू पहले से शादीशुदा थे। कहा जाता है कि जब कुमार सानू की पत्नी रीता भट्टाचार्य को meenakshi sheshadri संग उनके अफेयर की खबर मिली तो वो बहुत नाराज हुई, नौबत तलाक तक पहुंच गई। कुमार सानू की सेक्रेटरी ने एक इंटरव्यू में कहा था कि कुमार सानू की कई गर्लफ्रेंड्स रह चुकी हैं। फिलहाल वो meenakshi sheshadri को डेट कर रहे हैं। साल उन्नीस सौ चौरानवे में कुमार सानू और रीता भट्टाचार्य का तलाक हो गया। लोगों को लगा कि कुमार सानू अब meenakshi से शादी कर लेंगे, लेकिन इन दोनों से जुड़ी खबरें आनी बंद हो गई। उसके बाद साल उन्नीस सौ सत्तानवे में सबको चौंकाते हुए meenakshi sheshadri ने अमेरिका में रहने वाले एक इन्वेस्टमेंट बैंकर से शादी कर ली और फिल्म इंडस्ट्री व भारत को छोड़कर वो अमेरिका में बस गई। ऐसी है meenakshi sheshadri की निजी जिंदगी। meenakshi के पति का नाम हरीश मैसूर है और अब अपने पति के साथ meenakshi अमेरिका के टेक्सास राज्य में प्लानो शहर में रहती हैं। meenakshi और हरीश के दो बच्चे हैं, बेटी केंद्रा और बेटा जोश। अमेरिका में ही रहकर meenakshi sheshadri अपना एक डांस इंस्टीट्यूट चलाती हैं और वहां बच्चों को भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथक और ओडिसी डांस सिखाती हैं। यानी फिल्मी चकाचौंध से दूर अमेरिका में meenakshi अपने परिवार के साथ एक शांत और सुकून भरी जिंदगी गुजार रही हैं। वहीं दोस्तों, अगर इनके गांव के बारे में बात करें तो इनका जन्म झारखंड के सिंदरी में हुआ था और सिंदरी झारखंड में धनबाद की नगर पालिका सीमा के भीतर एक औद्योगिक टाउनशिप है।
ये उर्वरक उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। सिंदरी स्थित देश का पहला फर्टिलाइजर प्लांट 2 मार्च 1951 को शुरू हुआ था। पुरानी तकनीक और लगातार हो रहे घाटे की वजह से इसे 31 दिसंबर 2002 को बंद कर दिया गया। अब इसकी जगह पिछले साल हिंदुस्तान उर्वरक और रसायन लिमिटेड का नया प्लांट बनाया गया है। सिंदरी झारखंड राज्य के धनबाद जिले की धनबाद नगर पालिका के सीमा के भीतर एक औद्योगिक अर्ध शहरी टाउनशिप है। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye.